हेलो एवरीवन, आज हम एक और मेथड सीखेंगे, cycling method. अब देखिए, cycling method लीग में आता है, सिंगल लीग का मेथड है, ठीक है। अब सिंगल लीग में ये साइकिल मेथड भी आया है और इसमें स्टेयर केस के बारे में भी मैंने बता दिया आपको, इसके लिए आप वीडियो देख सकते हैं। अब साइकिल मेथड में होता क्या है, जैसे साइकिल चलती है राउंड राउंड करके, इसी तरह इस पिक्चर, इस जो मेथड में जो फिक्चर्स बनाए जाते हैं वो राउंड राउंड करते हैं, राउंड राउंड मैच खेलते हैं। देखिए इसमें समझिएगा, पहले देखिए क्या लिखा है, in, in the cycle method if the number of team is in even number, even number team अगर है, यानी कि दो है टीम कोई, अगर चार नंबर टीम है, छः नंबर टीम है, आठ नंबर टीम है, यानी even नंबर, दो से कट जाने वाली संख्याएँ हैं टीम में, तो team number one, team number one जो होगी, जो पहली टीम होगी, is fixed on the right, on the right hand side, यानी जो पहली नंबर एक की टीम होगी वो सबसे ऊपर की तरफ फिक्स हो जाएगी, ठीक है। even number team की बात कर रहा है। साइकिल मेथड में अगर टोटल, अ, टीम जो है वो अगर even number team है तो जो सबसे ऊपर वाली टीम होगी यानी एक नंबर टीम, वो फिक्स हो जाएगी right hand side and then moves other teams number are in ascending order continuously downwards, यानी कि और बाकी टीमें ऐसे ऐसे राउंड करती चली जाएंगी। Then moves upwards on the left side, और फिर क्या होगा, जब वो डाउन साइड जाएंगे तो लेफ्ट साइड से ऊपर की तरफ आएंगे और ये कॉन्टिन्यूसली चलता रहेगा, ठीक है। अब ऐसे देखिएगा, अगर यहाँ पे even नंबर की बात कही थी, अगर total number of team odd number हो, यानी टोटल टीम odd नंबर हो, तब क्या होगा, तब हमको बाई देनी पड़ेगी। यहाँ पे बाई को फिक्स करना पड़ेगा। कहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा, bye is fixed on the top of right side. अब इसमें हमने वन नंबर टीम को फिक्स किया था। अब अगर मान लीजिए टीम, अ, odd नंबर टीम है, जैसे पाँच नंबर टीम हो या सात नंबर टीम हो या नौ नंबर टीम हो, तो हमको बाई देना पड़ेगा, यानी एक ऐड कर लेना पड़ेगा बाई, इसको बैलेंस करने के लिए, और उसको फिक्स करने पड़ेगा राइट हैंड साइड। ऐसे तो आपको नहीं समझ में आएगा। अब मैं इसको एक ड्रॉ फिक्शन बनाता हूँ। पहले एक even नंबर टीम ले लेता हूँ। even नंबर टीम में मैंने लिया है सिक्स टीम, ठीक है। अब ये मैंने एग्जाम्पल लिया है सिक्स टीम का, अब इसको देखिएगा ध्यान से, ये साइकिल मेथड पे है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिएगा, draw a fixture of six team on league basis according to the cycle method. अब साइकिल मेथड जो है, मैंने फिर बताया आपको, साइकिल मेथड सिंगल लीग में आता है। किस में आता है? सिंगल लीग में। तो सिंगल लीग में पहले जब हम समझिएगा, जब सिंगल लीग में हम जब मैचेस निकालते हैं तो फार्मूला क्या होता है और राउंड निकालने का क्या फार्मूला होगा साइकिल मेथड में। तो हम सबसे पहले इसमें सबसे पहले वाला स्टेप जो हम लिखेंगे, इसमें हम टोटल पहले देखेंगे टोटल टीम कितनी है। तो हम पहले लिखेंगे टोटल टीम, जैसा कि आपको पता है टोटल टीम कितनी है, सिक्स। यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन में सिक्स टीम दिया है। इसके बाद टोटल टीम सिक्स। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा, टोटल मैचेस कितने होंगे, टोटल एन जीरो से मैं नंबर लिख देता हूँ, number of total number of matches. Total number of matches का जो फॉर्मूला है आप देख सकते हैं, वो फॉर्मूला इस तरीके से है, N N minus one upon two. ठीक है, ये एक फॉर्मूला है टोटल नंबर ऑफ मैचेस निकालने का। अब टोटल टीम है सिक्स, जैसा कि आपको पता है टोटल टीम कितनी है, सिक्स। तो एन का मतलब यहाँ, एन का मतलब हुआ टोटल नंबर ऑफ टीम, तो टोटल टीम है सिक्स और फिर एन माइनस वन यानी six minus one upon two. तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, सिक्स और सिक्स माइनस वन यानी फाइव अपॉन टू। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो आएगा थ्री, यानी कि टोटल नंबर ऑफ मैचेस कितने आ जाएंगे, फिफ्टीन मैचेस। बहुत ही इजी मेथड है, इसको सिंगल लीग में हम निकालेंगे, ये सिंगल लीग का फॉर्मूला है। तो सिक्स टीमें थी तो हमने सिक्स माइनस वन किया, यहाँ फाइव हो गया। जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो फिफ्टीन मैचेस। ये स्टेप खत्म होने के बाद नंबर ऑफ राउंड, कितने नंबर ऑफ राउंड हो गए ये बस पर लिखना है आपको, number of round, number of rounds. अब नंबर ऑफ राउंड के लिए बस एक खास हिदायत है कि अगर even नंबर टीम है, अगर even नंबर टीम होगी, अगर even नंबर टीम होगी तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा राउंड निकालने का, एन माइनस वन, यानी total number of team minus one. अब टोटल टीम कितनी है, सिक्स, जैसा कि आप देख सकते हैं सिक्स, तो सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव राउंड। ठीक है, राउंड भी आपको क्लियर हो गए। अगर odd होता तो केवल एन हो जाता, वो हम odd वाला एक और एग्जांपल अभी आपको सॉल्व कराएंगे। अब हम बनाते हैं एक फिक्सचर। कैसे बनेगा फिक्सचर इसका, सिक्स टीम का, आप देखिएगा ध्यान से, एक और पेज का मैं सहारा लूँगा, आगे तरफ इसको बढ़ाता हूँ। आप देखिए आगे के स्टेप देखिएगा ध्यान से। अब इसमें हम करेंगे क्या, पहला जो फर्स्ट राउंड जो होगा, फर्स्ट राउंड यहाँ पे लिख देंगे। फर्स्ट राउंड में सिक्स टीम है, जैसा कि आपको पता है टोटल टीम कितनी है, सिक्स। तो हम क्या करेंगे, one two three four five six, इस तरीके से बस पहला राउंड इस तरीके से लिखना है। लेकिन मैंने आपको बताया था यहाँ पे जब क्या होगा, मैंने आपको ये एक चीज़ बताई थी आपको कि यहाँ ध्यान से देखिएगा, मैंने बताया था कि अगर even नंबर टीम है, यहाँ पे देख सकते हैं, तो एक नंबर टीम वहाँ पे फिक्स होगी on the right hand side, top पे जो टीम होगी वो फिक्स हो जाएगी, वो कहीं मूवमेंट नहीं करेगी। तो हमको भी यहाँ यही करना है। बस आप ध्यान से देखिएगा, जो नंबर एक टीम है वो राइट हैंड साइड वो फिक्स रहेगी, बाकी टीमें मूव करेंगे इस तरीके से। अब देखिए ये तो हो गया पहला राउंड, पहला राउंड कंप्लीटेड। तो आपको पहला राउंड बहुत आसानी से one two three four five six balance रखना है। ये देखिए बैलेंस कर दिया हमने, one two three four five six. अब जो नेक्स्ट राउंड होगा, देखिए नेक्स्ट राउंड में बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है, बाकी राउंड आसानी से हो जाएंगे। वन वहीं पे रहेगा। अब जो सिक्स है ना, वो सिक्स प्लेस ले लेगा टू की, और टू किसकी प्लेस ले लेगा, थ्री की, थ्री किसकी प्लेस ले लेगा, फोर की, और फोर किसकी प्लेस लेगा, फाइव की, और फाइव किसकी प्लेस ले लेगा, सिक्स की। बस यही राउंड है नेक्स्ट राउंड, यानी वन और वन यहीं पर रहेगा फिक्स, और इसकी जगह टू की जगह पे आएगा सिक्स, और सिक्स जब यहाँ पे आ गया तो टू फिर नीचे आ जाएगा, फिर थ्री यहाँ पे आ जाएगा, फोर यहाँ पे आ जाएगा और फाइव यहाँ पे आएगा। बस ये हो गया। फिर एक एरो इस तरीके से, और फिर उसी तरीके से प्रोसीजर हम आगे बढ़ाएंगे। देखिए अब थर्ड राउंड की तरफ चले जाएंगे। थर्ड राउंड देखिए क्या है, थर्ड राउंड में वन तो वहीं पे रहेगा, अब फाइव सिक्स की जगह पे आ जाएगा तो फाइव यहाँ पे पहुँच जाएगा, और सिक्स टू की जगह पे तो फिर यहाँ पे आ जाएगा, फिर टू यहाँ पे रहेगा, थ्री यहाँ पे रहेगा और फोर, फोर यहाँ पे आ जाएगा। फिर इस तरीके से फिर एक एरो बना देंगे हम, ठीक है। एरो से कोई मतलब नहीं, बस अपने सिग्नल के लिए बस हमने ये रोटेट किया, इससे पता चलता है। अब देखिए नेक्स्ट राउंड क्या होगा, नेक्स्ट राउंड होगा आपका फोर्थ राउंड। अब इसमें देखिए वन वहीं पे रहेगा और फोर जो है किसकी जगह ले लेगा, फाइव की जगह। बस इतना आपको करना है कि फोर को सीधे यहाँ पे लाना है, वन फिक्स ही रहेगा और फाइव नीचे चला जाएगा, सिक्स इस साइड आ जाएगा, फिर टू थ्री, ठीक है। ये हो गया पूरा फिक्सर इस तरीके से। अब देखिए अगले वाले स्टेप में क्या होगा, जो राउंड फिफ्थ होगा, देखिए फिफ्थ राउंड में क्या होगा, ठीक है। अब फिफ्थ राउंड में अब देखिएगा वन कहाँ पे रहेगा, सबसे ऊपर, जैसा कि आपको पता है, थ्री नीचे आ जाएगा, फोर इससे नीचे, फाइव सिक्स और यहाँ पे आप आ जाएगा टू, ठीक है। ये हो गया एंड। अब इसके आगे नहीं जाएगा। क्यों नहीं जाएगा, अब देखिए क्यों नहीं जाएगा, राउंड मैंने बताया था फाइव, और फाइव राउंड हमने कर लिए हैं, बस ये फिक्शन पूरा हो गया। अगर आप इतना कर देते हैं तो ये फिक्सर आपको आ, तैयार हो जाएगा और इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, बस आपको ये ध्यान रखना है कि बस इस तरीके से जो ऊपर टीम पहुंच गई वो सेकंड नंबर पे आ जाएगी, इस तरीके से वो मूवमेंट करना है, बस सिंपल है। तो राउंड फाइव ही होंगे अगर even नंबर टीम है। अब एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जो दूसरा एग्जाम्पल होगा वो हमारा होगा odd number of team. अगर odd number of team हो गए तो क्या हो सकता है। देखिए odd number of team अगर हमने लिया है तो जिसमें सबसे पहले आपको क्या लिखना है, सबसे पहले लिखना है टोटल टीम। आपको सबसे पहला स्टेप लिखना है total team. Total team, total team कितनी है आप सभी को पता है। आपकी जो हमने लिया है वो लिया है odd number, odd number team लिया है। और इसमें हम जब निकालेंगे अब टोटल मैचेस, क्या करेंगे हम टोटल मैचेस निकालने के लिए, टोटल मैचेस निकालने के लिए हम फार्मूला क्या यूज़ करेंगे, जैसा कि आपको पता है कि N N minus one upon two. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ टीम कितनी है, फाइव। तो यहाँ पे एन का मतलब total number of team five, तो एन माइनस वन यानी five minus one upon two, N का मतलब टोटल नंबर ऑफ टीम। तो यहाँ भी एन है तो यहाँ फाइव लिखा हमने। अब हम देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, फाइव यहाँ पे लिखें, फाइव माइनस वन यानी ये हो जाएगा फोर अपॉन टू। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टेन मैचेस। कितने मैचेस होंगे यहाँ पे, टेन मैचेस। ठीक है, बहुत ही आसान है। अब इसके बाद नेक्स्ट जो स्टेप होगा, नेक्स्ट स्टेप में हमको निकालना है राउंड। तो टोटल राउंड मैंने बताया था नंबर ऑफ राउंड निकालने का क्या फार्मूला है, नंबर ऑफ राउंड निकालने का फार्मूला है, नंबर ऑफ राउंड निकालने का क्या फार्मूला है, मैंने इसमें थोड़ा सा ध्यान देने की बात की, की कही थी आपको कि अगर odd number team है तो फार्मूला क्या हो जाएगा, एन, यानी टोटल नंबर ऑफ टीम जितनी है उतने ही राउंड होंगे। तो total number of team N है, यानी कितनी टीम, कितने टीम है, फाइव, तो राउंड भी उतने ही होंगे। ठीक है, वहाँ जब और जब हम odd, जब हम इवन की तरफ गए थे तो इवन में एन माइनस वन कर दिया था, इवन था, और odd होने पे अब यहाँ पे जब odd है, देख सकते हैं odd है, तो क्या हो गया, टोटल नंबर ऑफ टीम कितना हो गया, फाइव ही। अब बस इसके बाद अब हमको बनाना है ड्रॉ फिक्सचर। अब ड्रॉ फिक्सचर हम कैसे बनाएंगे, देखिए ध्यान से देखिएगा। हम सबसे पहले राउंड फर्स्ट बनाएंगे। अब राउंड फर्स्ट बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पांच टीम, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ टीम है पाँच, फाइव है। अब देख सकते हैं आप टोटल नंबर ऑफ टीम कितनी है, फाइव। तो फाइव का हम कैसे बनाएंगे, अब बैलेंस होगा नहीं, तो यहाँ पे अब मैंने बताया था आपको, एक बार देख लीजिए, अगर होगा यहाँ पे देख लीजिए, अगर मैंने आपको बताया था अगर यहाँ पे odd number team होगी जैसे पाँच सात नौ ग्यारह, तो क्या करेंगे हम टॉप बाई लेके उसको टॉप पे फिक्स कर देंगे। ठीक है, और बाकी टीमों को उसी तरह वही प्रोसीजर, सेम प्रोसीजर में हम उसको फॉलो करेंगे। अब देखिए यहाँ पे बाई लेना पड़ेगा, तो सबसे ऊपर हमने बाई ले लिया, बाई को क्या करना है, फिक्स कर देना है।
बाकी टीमों को उसी तरीके वन टू थ्री फोर और फाइव, ये राउंड कंप्लीट हो गया वन पहला, ठीक है, बस सिंपल है। तो ये बाई ले लिए सबसे ऊपर वन टू, अब कोई कितनी भी टीमें होती हैं हमको बैलेंस करना है तो हम इस तरीके से बैलेंस करेंगे बाई लेके। अब बाकी टीमें तो मूव करेंगे, इस तरीके से हम एरो दे सकते हैं। और मैंने बताया था कि जब सेकेंड राउंड आएगा आप, तो अब याद रखिए कि जो फाइव है वो वन की प्लेस ले लीजिए और वन क्या करेगा, टू की प्लेस, टू थ्री की प्लेस, थ्री फोर की प्लेस और फोर फाइव की प्लेस। अब नेक्स्ट जो राउंड होगा यानी यहाँ पर बाई सबसे ऊपर होगा बाई, और वो फिक्स रहेगा, और इसके बाद क्या आएगा, फाइव आ जाएगा, फिर वन नीचे चला जाएगा, फिर टू थ्री एंड फोर। ये प्रोसीजर हम सेकेंड उसमें अपनाएंगे, ठीक है, समझ गए होंगे आप। अब देखिए नेक्स्ट राउंड की तरफ जाएंगे, थर्ड राउंड। थर्ड राउंड देखिए क्या होगा, थर्ड राउंड में बाई तो वहीं पे रहेगा, बाई में कोई दिक्कत नहीं, बाई तो फिक्स रहेगी। अब यहाँ पे फोर जो है क्या करेगा, फाइव की प्लेस ले लेगा, तो यहाँ पे फोर हो जाएगा और इसके नीचे चला जाएगा फाइव, वन यहाँ पे हो जाएगा, टू यहाँ पे हो जाएगा और थ्री एस। इस तरीके से हम फिर से एक एरो लगा देंगे और ये पूरा हो गया राउंड। हम नेक्स्ट राउंड की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट राउंड है आपका last fourth round, second last round. तो अब यहाँ पे सबसे ऊपर बाई लिखेंगे, फिर यहाँ पे देखिए ये थ्री जो है किसकी प्लेस ले लेगा, फोर की, तो यहाँ थ्री हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा फोर, यहाँ हो गया फाइव, फिर वन टू, बहुत ही इजी है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, बाई को वहीं फिक्स कर देंगे, टू का एक एरो दे देंगे। अब लास्ट राउंड की तरफ जाएंगे, लास्ट राउंड फिफ्थ राउंड है यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो बाई फिर वहीं पे फिक्स रहेगी। अब टू किसकी प्लेस ले लेगा, थ्री की, थ्री नीचे चला जाएगा, फिर इसके बाद फोर, फिर सॉरी हाँ, अब यहाँ पे जब हमने टू की इसके प्लेस दे दी तो थ्री नीचे आ गया, फिर फोर फाइव वन, बिल्कुल सही है। थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हुआ था इसलिए मैं रुका, क्योंकि इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना होता है, बहुत ही इजी है टॉपिक। अब इसके बाद राउंड फाइव ही होंगे तो हम फाइव राउंड तक पहुंच ही गए। अब बहुत ही आसान है। अब देखिए एक मैं आपको बता दूं ये सिंगल लीग क्यों है, इसको cycling method को सिंगल लीग क्यों बोलते हैं। देखिए cycling method सिंगल लीग इसलिए है कि हम राउंड फर्स्ट और फिफ्थ में देखें। अब फिफ्थ अगर फिफ्थ के बाद अगर एक राउंड और होता तो फिफ्थ कहाँ पहुँच जाता, इसके ऊपर, है ना, इस तरीके से सबसे ऊपर आ जाता है फिर से एक राउंड में, क्योंकि हर बार ये ऐसे चल रहा है ना मूव, हर बार एक स्टेप बढ़ रहा है। फाइव यहाँ था, देखिए सबसे पहले फाइव कहाँ था, सबसे ऊपर, फिर मूव करते हुए नीचे आया, फिर आगे बढ़ा, फिर यहाँ आ गया, इस तरह यहाँ अगले स्टेप में यहाँ आ जाता, तो ये दो बार नहीं मैच हो जाता इनके बीच, इसीलिए ये सिंगल लीग है। इस तरीके से हमको ये सॉल्व करना है। तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होंगे, जैसे odd odd टीम है तो कितने राउंड होंगे, तो एनी हो जाए, अगर मान लीजिए सेवन टीम होती तो कितने राउंड होंगे, सेवन, नाइन टीम होती है तो राउंड्स क्या कितने होते हैं, नाइन टीम है तो नाइन राउंड होते। अगर even number team होती, मान लीजिए even number team कोई भी हो, कितनी भी हो, तो even number team में मैंने बताया एन माइनस वन हो जाएगा, एक घटा देना है जैसा कि मैंने आपको बताया था। तो thank you.